जब मैं पहुचा दर्वाजा बंद था. The door was locked when I arrived. तूफान से पहले उन्होंने खिड़कियां बंद कर दी. They closed the windows before the storm. तूफान से पहले उन्होंने खिड़कियां बंद कर दी. They closed the windows before the storm. पानी की आपुती काट दी गई थी और नल बंद कर दिये गए थे. The water supply was cut off and the taps were closed. दर्वाजा सारी रात खुला रहा. The door was left open all night. क्या आप मेरे लिए दर्वाजा खुल सकते हैं? Can you unlock the door for me? क्या आप मेरे लिए दर्वाजा खुल सकते हैं? Can you unlock the door for me? वह दर्वाजे की पास खड़ी हो गई और उसका इंतिजार किया. She stood by the door waiting for him. वह दर्वाजे की पास खड़ी हो गई और उसका इंतिजार किया. She stood by the door waiting for him. उसने गलती से गलत दर्वाजे में प्रवेश कर लिया. She accidentally walked into the wrong door. उसने गलती से गलत दर्वाजे में प्रवेश कर लिया. She accidentally walked into the wrong door. जो जानकारी आपने दी है वह गलत है. The information you provided is incorrect. जो जानकारी आपने दी है वह गलत है. The information you provided is incorrect. उन्होंने गलती से गलत फाइल भेज दी. They sent the wrong file by mistake. उन्होंने गलती से गलत फाइल भेज दी. They sent the wrong file by mistake. किताब में कई गलत प्रिंटिंग थी. The book had several misprints. बाल्टी भरी हुई है और पानी बह रहा है. The bucket is full and water is spilling over. बाल्टी भरी हुई है और पानी बह रहा है. The bucket is full and water is spilling over. तूटी हुई जग के किनारे से पानी टपक रहा है. Water is dripping from the edge of the broken jug. तूटी हुई जग के किनारे से पानी टपक रहा है. Water is dripping from the edge of the broken jug. पानी की leak के कारण फर्श पर गंदगी फैल गई. The water leak caused a mist on the floor. पानी की leak के कारण फर्श पर गंदगी फैल गई. The water leak caused a mist on the floor. वह टैंक में मचलियों को खाना दे रही है. She is feeding the fish in the tank. वह टैंक में मचलियों को खाना दे रही है. मचवारे ने मचली पकड़ने के लिए एक जाल का इस्तमाल किया. The fisherman used a net to catch the fish. मचवारे ने मचली पकड़ने के लिए एक जाल का इस्तेमाल किया टिकट काउंटर पर लाइन बहुत लंबी है बस के लिए इंतिजार कर रही लोगों की एक लाइन है बस के लिए इंतिजार कर रही लोगों की एक लाइन है कृपया काउंटर पर लाइन में खड़े रहें मुझे लिखने के लिए एक टुकड़ा कागा चाहे मुझे लिखने के लिए एक टुकड़ा कागा चाहे क्या आप मुझे अपने सैंडविच का एक टुकड़ा देख सकते है उसने आग में एक लिखने का टुकड़ा डाला उसने समुद तट पर एक लिखने का टुकड़ा पाया उन्होंने कीक को आथ टुकड़ो में काट दिया जमीन साफ करने के लिए पेड को काट दिया गया जमीन साफ करने के लिए पेड को काट दिया गया उसने नए स्टोर को खोलने के लिए रिबन काटा मैंने उसे कल मॉल में देखा I saw him at the mall yesterday मैंने उसे कल मॉल में देखा I saw him at the mall yesterday पूरे दिन अंदर रहने के बाद मुझे ताजी हवा की जरूरत है I need some fresh air after being induced all day मौसम अचानक पलट सकता है The weather can turn suddenly मौसम अचानक पलट सकता है The weather can turn suddenly उसने किताब का पन्ना पलटा She turned the page of the book उसने किताब का पन्ना पलटा She turned the page of the book उसने पीछे देखने के लिए अपना सिर पलटा She turned his head to look behind उसने पीछे देखने के लिए अपना सिर पलटा She turned his head to look behind पुरानी किताब के पन्ने फटे हुए थे The old book's pages were torn पुरानी किताब के पन्ने फटे हुए थे The old book's pages were torn पर्दा फट गया है जब वह उलज गया The curtain got torn when it got caught पर्दा फट गया जब वह उलज गया The curtain got torn when it got caught लिफाफा फट कर खुल गया था The envelope was torn open लिफाफा फट कर खुल गया था The envelope was torn open Shipping के दोरान plastic cover फट गया The plastic cover was torn during shipping Shipping के दोरान plastic cover फट गया The plastic cover was torn during shipping उसने फर्च साफ करने के लिए बाल्टी का इस्तेमाल किया She used a bucket to clean the floor उसने फर्च साफ करने के लिए बाल्टी का इस्तेमाल किया She used a bucket to clean the floor क्रिप्या बाल्टी को इस्तमाल करने से पहले धोले Please rinse the bucket before using it क्रिप्या बाल्टी को इस्तमाल करने से पहले धोले Please rinse the bucket before using it बाल्टी का हैंडल तोट गया है The bucket handle is broken मुझे काद होने के लिए एक बाल्टी की जरूरत है I need a bucket to wash the car मुझे काथ होने के लिए एक बाल्टी की जरूरत है I need a bucket to wash the car कृपया सबजियों को पकाने से पहले धोली Please wash the vegetables before cooking कृपया सबजियों को पकाने से पहले धोली Please wash the vegetables before cooking मैं कल बिस्तर की चादद होंगा I will wash the bedsheets tomorrow मैं कल बिस्तर की चादा धूंग I will wash the bedsheets tomorrow क्रिपिया बाथरूम का इस्तिमाल करने की बाद अपनी हाथ धोली Please wash your hands after using the bathroom क्रिपिया बाथरूम का इस्तिमाल करने की बाद अपनी हाथ धोली Please wash your hands after using the bathroom वे साबून से अपनी हाथ अच्छी तरह धोती हैं जब मैंने डबा खुला तो वा खाली था जब मैंने डबा खुला तो वा खाली था उसने खिलाने वापस डबे में रख दिये He put the toes back in the box उसने खिलाने वापस डबे में रख दिये He put the toes back in the box डबे का धकन तोटा हुआ है The box has a broken lid मुझे इन किताबों को पैक करने के लिए एक दबा चाहिए I need a box to pack these books मुझे इन किताबों को पैक करने के लिए एक दबा चाहिए I need a box to pack these books ये जूते इस डबे के लिए बहुत चोटी है The box is too small for these shoes ये जूते इस डबे के लिए बहुत चोटी है The box is too small for these shoes Car एक परत धूल से धगी हुई थी The car was covered in a layer of dust उन्होंने धूल से बचने के लिए मास्क पहने They wore masks to protect themselves from the dust धूल भरी किताब को सालों से चुआ नहीं गया था The dusty book had not been touched for years धूल भरी किताब को सालों से चुआ नहीं गया था The dusty book had not been touched for years ट्रक के गुजरने की बाद धूल की बादल बन गए Dust clouds formed after the truck passed by ट्रक के गुजरने की बाद धूल की बादल बन गए Dust clouds formed after the truck passed by उसने पूरा दीन गैरिज की सफाई में बिताया She spent the whole day cleaning the garage उसने पूरा दीन गैरिज की सफाई में बिताया She spent the whole day cleaning the garage सफाई टीम सुबह जल्दी पहुँच गए The cleaning crew arrived early in the morning सफाई टीम सुबह जल्दी पहुँच गए The cleaning crew arrived early in the morning सफाई के सामान अल्मारी में रखे हुए हैं The cleaning supplies are stored in the closet सफाई के सामान अल्मारी में रखे हुए हैं The cleaning supplies are stored in the closet इस घड़ी का समय गलत हैं The time on this clock is inaccurate इस घड़ी का समय गलत है The time on this clock is inaccurate घड़ी का alarm function खराब हो गया है The clock's alarm function is broken घड़ी का alarm function खराब हो गया है The clock's alarm function is broken उन्होंने बस लेने के बजाए पैदल चलने का फैसला किया They decided to walk instead of taking the bus उसे शहर में पैदल चलना पसंद है She enjoys walking through the city उसे शहर में पैदल चलना पसंद है She enjoys walking through the city पैदल चलने के लिए मुझे आरामदायक जूते चाहिए I need comfortable shoes for walking समून तट के किनारे पैदल चलना सुकून भरा होता है Walking along the beach is soothing समून तट के किनारे पैदल चलना सुकून भरा होता है Walking along the beach is soothing उसे अपने नाखुनों को काटने की जरूरत है He needs to trim his nails उसकी नाखुन हमेशा साफ और पॉलिच के हुए होते है Her nails were always clean and polished उसकी नाखुन हमेशा साफ और पॉलिच के हुए होते है Her nails are always clean and polished उसकी नाखुन तेजी से बढ़ रहे है Her nails are growing rapidly उसकी नाखुन तेजी से बढ़ रहे है Her nails are growing rapidly उसने ब्रश से अपने नाखुनों के नीचे साफ किया He cleaned under the nails with a brush उसने ब्रश से अपने नाखुनों के नीचे साफ किया He cleaned under his nails with a brush यात्रा की दौरान मेरा charger तूट गया My charger broke while traveling यात्रा की दौरान मेरा charger तूट गया My charger broke while traveling आपका सुझाओ समस्या को हल करने में बहुत सहायक था Your suggestion was very helpful in solving the problem क्या आप एक अच्छी किताब पढ़ने के लिए सुझाओ दे सकते है Can you suggest a good book to read क्या आप एक अच्छी किताब पढ़ने के लिए सुझाओ दे सकते है Can you suggest a good book to read मैं इस मामली पर आपकी सुझाओ सुनना चाहूंगा I'd like to hear your suggestions on this matter मैं इस मामली पर आपकी सुझाओ सुनना चाहूंगा I'd like to hear your suggestions on this matter क्रिपय पंखे की दिशा को खिड़की की ओर मोड़ दे Please adjust the fan direction to face the window क्रिपय पंखे की दिशा को खिड़की की ओर मोड़ दे Please adjust the fan direction to face the window साफ करने से पहले सुनिशित करें की पंखा बंध हो Make sure the fan is switched off before cleaning साफ करने से पहले सुनिशित करें की पंखा बंध हो Make sure the fan is switched off before cleaning Pipe के खराब होने की कारण पानी का दबाव कम है Water pressure is low due to the damaged pipe Pipe ये खराब होने के कारण पानी का दबाव कम है Water pressure is low due to the damaged pipe Pipe जमीन के नीचे दबी हुई थी The pipe was buried underground Pipe जमीन के नीचे दबी हुई थी The pipe was buried underground Pipe को जंग लगने से बचाने के लिए लेपित किया गया था The pipe was coated to prevent rusting Pipe को जंग लगने से बचाने के लिए लेपित किया गया था The pipe was coated to prevent rusting Pुरानी किताब का कवर फट गया है The old books cover is falling apart पुरानी किताब का कवर फट गया है The old books cover is falling apart बिस्तर बदलते से में चाहदा फट गई The sheet tore when we were changing the bed बिस्तर बदलते से में चाहदा फट गई The sheet tore when we were changing the bed भारी सामान ले जाते से में बैक फट गया The bag ripped while carrying heavy items उसकी dress दिवास से रगडने पर फट गई Her dress tore when she brushed against the wall I don't know if she will come to the party मुझे नहीं मालूम कि वा पार्टी में आएगी या नही I don't know if she will come to the party उन्हें नहीं मालूम कि दुकान आज खुली है या नही They don't know if the store is open today Swimming pool सफाई के लिए बंद है The swimming pool is closed for cleaning Swimming pool सफाई के लिए बंद है The swimming pool is closed for cleaning Factory पिछले दो हफ़तों से मशिनरी की मरम्मत के कारण बंद है The factory has been closed for the past two weeks due to maintenance work on the machinery Factory पिछले दो हफ़तों से मशिनरी की मरम्मत के कारण बंद है The factory has been closed for the past two weeks due to maintenance work on the machinery उन्होंने कार को कीचर से बाहर निकालने के लिए रसी का उप्यों किया They used a rope to pull the car out of the mud उन्होंने कार को कीचर से बाहर निकालने के लिए रसी का उप्यों किया They used a rope to pull the car out of the mud नाविको ने नाव को सुरक्षित करने के लिए रसीया उप्यों कि The sailors used rope to secure the board नाविको ने नाव को सुरक्षित करने के लिए रसीया उप्यों कि The sailors used ropes to secure the board रसी पेड की शाखाओं में उलच गय थी The rope was tangled in the tree branches रसी पेड की शाखाओं में उलच गय थी The rope was tangled in the tree branches रसी का उपयोग भारी उपकरन उठाने के लिए किया गया The rope was used to haul the heavy equipment उसने खिड़कियां साफ करने के लिए सीढही लगाई She set up the ladder to clean the windows उसने खिड़कियां साफ करने के लिए सीढही लगाई She set up the ladder to clean the windows सीढही इतनी भारी थी कि उसे अकेले नहीं ले जा सकते थे The ladder was too heavy to carry alone सीढही इतनी भारी थी कि उसे अकेले नहीं ले जा सकते थे The ladder was too heavy to carry alone उसने बैठ़क में सभी के साथ हाथ मिलाया He shook hands with everyone at the meeting उसने बैठ़क में सभी के साथ हाथ मिलाया He shook hands with everyone at the meeting उसे चोरी करते हुए रंगी हाथ पकड़ा गया He was caught red-handed stealing खेलते समय उसने अपने हाथ को चोट पहुचाई He hurt his hand while playing sports खेलते समय उसने अपने हाथ को चोट पहुचाई He hurt his hand while playing sports उसने डिनर से पहले अपने हाथ दोई She washed her hands before dinner उसने डिनर से पहले अपने हाथ दोई She washed her hands before dinner उसने प्रोजेक्ट पर बहुत समय खच किया He spent a lot of time on the project उसने प्रोजेक्ट पर बहुत समय खच किया He spent a lot of time on the project उसने लंबे समय तक इंतिजार किया He waited for a long time उसने लंबे समय तक इंतिजार किया, He waited for a long time. उसने एक गिलास पानी पिया, She drank a glass of water. हमें दिन में कम से कम आठ गिलास पानी पीना चाहिए, We should drink at least eight glasses of water a day. हमें दिन में कम से कम आठ गिलास पानी पीना चाहिए, We should drink at least eight glasses of water a day कुए का पानी सुख गया है The water in the well has gone dry मैंने गल्सी से अपने लाप्टोप पर पानी डाल दिया I accidentally poured water on my laptop मैंने गल्सी से अपने लाप्टोप पर पानी डाल दिया I accidentally poured water on my laptop दिवार पर लगी घड़ी खराब हो गई है The clock on the wall is broken मैंने किताब पढ़ते पढ़ते समय का पता खो दिया I lost track of time while reading the book मैंने किताब पढ़ते पढ़ते समय का पता खो दिया I lost track of time while reading the book मेरी घड़ी को नई बैटरी की जरूरत है My watch needs a new battery मेरी घड़ी को नई बैटरी की जरूरत है My watch needs a new battery उसने अपनी घड़ी के बजाए अपने phone पर समय देखा She checked the time on her phone instead of her watch उसने अपनी घड़ी के बजाए अपने phone पर समय देखा She checked the time on her phone instead of her watch वह बहुत लंबी समय से महनत कर रही है She has been working hard for a long time वह बहुत लंबी समय से महनत कर रही है She has been working hard for a long time कारे मेरी अपिक्षा से बहुत आसान था The task was much easier than I expected कारे मेरी अपिक्षा से बहुत आसान था The task was much easier than I expected वह बहुत अधिक चीनी खाता है He eats too much sugar वह बहुत अधिक चीनी खाता है He eats too much sugar क्या आप इस समस्या मेरी मदद कर सकते हैं Can you help me with this problem? क्या आप इस समस्या मेरी मदद कर सकते हैं Can you help me with this problem? वह हमेशा जब भी जरूरत होती है मदद के लिए आगी आती है She always steps in to help when needed वह हमेशा जब भी जरूरत होती है मदद के लिए आगी आती है She always steps in to help when needed मैंने उसके लिए एक छोटा उभार खरीदा I bought a small gift for her मैंने उसके लिए एक छोटा उभार खरीदा I bought a small gift for her शहर इतना दूर है कि एक दिन में गाड़ी से नहीं पहुं सकते The city is too far to drive in one day शहर इतना दूर है कि एक दिन में गाड़ी से नहीं पहुं सकते The city is too far to drive in one day वह हर दिन काम के लिए दूर यात्रा करती है She travels far for work every day She travels far for work every day दुकान इतनी दूर है कि पैदल नहीं जा सकते The store is too far to go on foot दुकान इतनी दूर है कि पैदल नहीं जा सकते The store is too far to go on foot अब कॉल करने के लिए बहुत देर हो चुकी है It's far too late to call now हमारे पस चर्चा करने के लिए कुछ नहीं बचा है We have nothing left to discuss हमारे पस चर्चा करने के लिए कुछ नहीं बचा है We have nothing left to discuss मुझे उस घर्टना के बारे में कुछ नहीं पता I know nothing about the incident मुझे उस घर्टना के बारे में कुछ नहीं पता I know nothing about the incident आपकी सेहा से महत्वपूर्ण कुछ भी नहीं है Nothing is more important than your health उसने सब कुछ समझाया लेकिन कुछ भी समझ में नहीं आया He explained everything But nothing made sense उसने सब कुछ समझाया लेकिन कुछ भी समझ में नहीं आया He explained everything but nothing made sense इस शर्ट का दाम क्या है? What is the price of this shirt? इस शर्ट का दाम क्या है? What is the price of this shirt? कि अब दाम थोड़ी कम कसकते हैं? Can you reduce the price a little? कि अब दाम थोड़ी कम कसकते हैं? Can you reduce the price a little? अगली सब्दा दाम बढ़ जाएगा The price will go up next week अगली सप्ता दाम बढ़ जाएगा The price will go up next week वह घरी के कम दाम से हैरान था He was surprised by the low price of the watch कागच को छोटी टुकडो में काटा गया है The paper is cut into small pieces उसने अपना बाल छोटा कटवा लिया She had her hair cut short उसने रसी काटने के लिए चाकू का इस्तेमाल किया He used a knife to cut the rope He used a knife to cut the rope मुझे किराने का सामान खरीदने के लिए बाजार जाना है I need to go to the market to buy groceries मुझे किराने का सामान खरीदने के लिए बाजार जाना है I need to go to the market to buy groceries बाजार में बहुत सारी दुकाने है There are many stalls in the market बाजार में बहुत सारी दुकाने है There are many stalls in the market रविवार को बाजार जल्दी बंद हो जाता है The market closes early on Sundays मैं ताजा ब्रेट के लिए अक्सर बाजार जाता हूं I often go to the market for fresh bread मैं ताजा ब्रेट के लिए अक्सर बाजार जाता हूं I often go to the market for fresh bread हम ट्राफिक में एक घंटी से ज़्यादा फंसे रहे We got stuck in traffic for over an hour मैंने सुना है कि निर्मान की कारण सड़क बंद रहेगी I heard there will be a road closer due to construction मैंने सुना है कि निर्मान की कारण सड़क बंद रहेगी I heard there will be a road closer due to construction घह से निकलने से पहले traffic report चेक करने चाहिए You should check the traffic report before leaving home चौराहे पर नए traffic signals लगाए जा रहे है They are installing new traffic signals at the intersection चौराहे पर नए traffic signals लगाए जा रहे है They are installing new traffic signals at the intersection लंबे समय तक उप्यों की बात कपड़ा फटने लगा The fabric began to tear after prolonged use लंबे समय तक उप्यों की बात कपड़ा फटने लगा The fabric began to tear after prolonged use गुबारा एक तेज आवाज की साथ फट गया The balloon burst with a loud sound गुबारा एक तेज आवाज की साथ फट गया The balloon burst with a loud sound उसने गलती से अपनी dress फार दी She accidentally tore her dress उसने गलती से अपनी dress फार दी She accidentally tore her dress उसने अपनी shirt में फटे हुए को ठीक करने की कोशिस की He tried to mend the tear in his shirt उसने अपनी shirt में फटे हुए को ठीक करने की कोशिस की He tried to mend the tear in his shirt फिल्म देखते से में उसकी आँख में आसु आ गए She felt a tear in her eyes while watching the movie फिल्म देखते से में उसकी आँख में आसु आ गए She felt a tear in her eyes while watching the movie Package पस सील फटे हुए थी The seal on the package was turned open Package पस सील फटे हुए थी The seal on the package was turned open जब वह ज़ाडियों के बीज से दौड़ी तो उसकी ड्रेस फट गई Her dress tore as she ran through the bushes जब वह ज़ाडियों के बीज से दौड़ी तो उसकी ड्रेस फट गई Her dress tore as she ran through the bushes क्या आप मेरी चचेरी भाई से मिले हैं? Have you met my cousin? क्या आप मेरी चचेरी भाई से मिले हैं? Have you met my cousin? मैं उससे किताबों की दुकान पर मिला I met her at the book store मैं उससे किताबों की दुकान पर मिला I met her at the book store He is excited about meeting his favourite author वो अपने पसंदीरा लिखक से मिलने के बारे में उच्जाहित है He is excited about meeting his favourite author हमें मिलने के लिए एक समय निधारत करने की जरूरत है We need to schedule a time to meet हमें मिलने के लिए एक समय निधारित करने की जरूरत है We need to schedule a time to meet क्या आप जल्दी आ सकते हैं? Can you come over quickly? मुझे उम्मीद है कि ट्रेन जल्दी पहुँचेगी I hope the train arrives soon मुझे उम्मीद है कि ट्रेन जल्दी पहुँचेगी I hope the train arrives soon वह अपनी बीमारी से जल्दी ठीक हो गई She recovered from her illness quickly Translate it मैं कोशिस कर रहा हूँ इसका अंसर अब कॉमेंट्स में जरूर बता है वीडियो अच्छी लेगी तो प्लेज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें Thank you